important chapter में से एक है, ठीक है, उसी को हम लोग आज पढ़ने वाले हैं, now let's start, chapter का नाम है hereditary and evolution, इस पार्ट में हम लोग सिफ hereditary का चर्चा करेंगे, न कि evolution का, is that clear, वो अगले पार्ट में करेंगे, now let's start, आज का हमारा motivation क्या है, push yourself because no one else is going to do it for you, कहने का मदब आप अपने आपको push खुद करिये, ठीक है, क्योंकि कोई भी आपको पीछे से धकेलने के लिए push करने के लिए नहीं आएगा, इस काम को करने के लिए आपके success में कोई साथ नहीं देगा, आपको अपना success को सुनिश्चित करना है, सुनिश्चित यानि ensure करना है, तो आपको खुद ही आगे बढ़ना पड़ेगा, किसी दूसरे के भरो से बैटने से कोई काम नहीं होगा, push yourself because no one else is going to do it for you, कोई आपको मदद नहीं करेगा, अपना मदद आपको खुद करना पड़ेगा, तो यह, now let's start, देखे, आज की चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे, हरिडेटरी के बारे में, उससे पहले हम लोग समझेंगे, देखे, जेनेटिक्स का मीनिंग क्या होता है, what is the meaning of जेनेटिक्स, branches of the science that deals with the हरिडेटरी and variation, एक ऐसा ब्रांच साइन्स का, जो हरिडेटरी और वेरियेशन के बारे में चर होता है, हरिडेटरी, it means the transformation, transmission, transmission of features, characters, features का, characters का, traits का, from one generation to other, to next generation, is called हरिडेटरी, हरिडेटरी कहने का मतलब है, एक generation से, generation one से, generation two में, character का, किसका, characters, characters का, transfer होना ही, क्या होना, transfer होना ही क्या का लाता है, हरिडेटरी का लाता है, जैसे मान लिया कि ये फादर है, फादर, प्लस, मदर, फादर और मदर का कुछ character किस में आ जाता है, बेबी में आ जाता है, जैसे फादर का अगर बाल घुंगरूला है, तो बेबी का भी है, जो बाल क्या हो गया, घुंगरूला हो गया, करली हो गया, मदर का आई से गो, अ अगर ब्लू है तो उसका बेबी का भी सायद ब्लू हो सकता है, ठीक है, यानि कहने का मतलब है, माता पिता का जो थ्रेट से, वो ट्रांसफर होना, किस में, बेबी में, किस में ट्रांसफर होना, बेबी में ट्रांसफर होना ही क्या कहलाता है, हेरेडेटरी कहलाता है, क्या कहल यही बूल रहा है कि the means it means the transmission of features features का, character का traits, traits मने गुनों का from one generation, एक generation से next generation यानि दूसरे generation में जाना ही क्या कहलाता है hereditary कहलाता है variation क्या होता है, variation का मतलब बिभिंता होता है, differences the differences among the individual of a species and population are called variation, यानि लोगों में variation पैदा होना है आप देखते होंगे, दुनिया में हर इंसान एक जैसा नहीं दिखता, ठीक है सब में कुछ न कुछ अलग होता ही है, है कि ने चेहरे से अलग होता है, तो उसी को हम लोग variation बोलते हैं अब आजाते हैं, हम लोग ने genetics meaning समझ लिया, hereditary समझ लिया, hereditary का था, it means the transmission of features, characters, traits from one generation to other generation, ठीक है, next generation variation क्या था, the differences among the individuals of a species, जितने भी जाती है, species है, उसमें differences आजाना, population, are called the variation, ठीक है, उसके बाद क्या है, Gregor John Mendel आते हैं, कौन आते हैं, Gregor John Mendel, ये कौन है, Gregor John Mendel जो है, Gregor John Mendel, Gregor John Mendel, started his experiment on plant breeding and hybridization, एक आदमी था, जो scientist था, जिसका नाम था, Gregor John Mendel, क्या नाम था, Gregor John Mendel, started his experiment on plant breeding and hybridization, उसने जो plant पे हैं, जो breeding स्टार्ट किया, और hybridization स्टार्ट किया, ठीक है, आउसने genetics का पता लगाने की कोशिश किया, इसी कारण Mendel को जो है, Mendel was known as the father of genetics, इसलिए Mendel को father of genetics भी कहा जाता है, देखें, यही है, उन्होंने जो plant में, पी का plant, किसको, पी plant को, पी plant को लेकर, उस पे है, जो genetics का research करने की कोशिश किया, यही है, हमारा, ग्रेगर साब, ग्रेगर John Mendel साब, ठीक है, ग्रेगर जोहान Mendel, इनका जो जन्म है, 1822 से लेकर, 1884 तक इनका है, जो lifetime रहा, यह Austrian monk है, ठीक है, इन्होंने पढ़ाई कहां किया, he studied inheritance of traits in plants, इन्होंने जो plant पे है, जो study किया, पी plant, यह जो आपको पी plant दिख रहा है, उस पे study किया, developed the laws of inheritance, उन्होंने inheritance का है, जो law को developed क्या, inheritance meaning ही hereditary है, heredity हो, heredity, heredity कहिए, या फिर, क्या कहिए, heredity कहिए, या फिर, in heritance कहिए, दोनों बात बरावरे हैं, ठीक है, दोनों का meaning से भी नहीं गलता है, hereditary बोलिये या फिर inheritance बोलिये, developed the laws of inheritance, Mendel's work was ignored until the turn of 20th century, 20th century के turn तक Mendel का काम को है, जो ignore किया गया, लेकिन बाद में जो पता चला न, किनोंने क्या कांड कर दिया था, सब सुनके, चौक गये थे, ठीक है, तहीं बात लिखा हुआ है, कि Gregor John Mendel, 1822 से लेकर, 1884 तक रहे हैं, started his experiment on plant breeding, plant पे breeding स्टार्ट किया, and hybridization, समझाते हैं, breeding and hybridization क्या है, इसलिए Mendel को, Mendel was known as the father of genetics, now let's start, उन्होंने कौन से plant का है, जो chain किया था, उन्होंने इस plant का, पी plant का chain किया था, जो हम लोग मतर देखते हैं, मतर चिमी, जो मतर दिख रहा है, इसी का है, जो उन्होंने selection किया था, कि हम इसी पर है, जो क्या करेंगे, research करेंगे, genetics का, देखे, पी का जो है, scientific name, पीसम सताइवम है, पीसम सताइवम, पाइसम भी इसको बोलता है, पाइसम सताइवम, आपने पाइसम साउथ में खाया होगा, उसी के नाम पर है लगभग, पाइसम सताइवम, is that clear, यहीं बूल रहा है कि plant selected, plant selected by the mendel, mendel ने कौन सा plant select किया था, पीसम सताइवम, यानि कि garden pea, यानि कि garden में उगने वाला जो मतर का पौधा है, उसको select किया था, and mendel used a number of contrasting character, क्या होता है, number of contrasting character of garden pea, यह contrasting character क्या होता है, वो समझाते हैं, देखें, contrasting character, contrasting character उसे कहते हैं, मतलब कि, अगर कोई वेक्ती लंबा है, अगर कोई man, tall है, तो tall-tall में, यानि लंबाई के हिसाब से देखा गया, किसके हिसाब से length के अनुसार, length का एक character देखा गया, कि दोनों में length कैसा है, अगर एक इंसान मोटा है, एक इंसान क्या है, मोटा है, और एक इंसान भी मोटाई के अनुसार, fat के अनुसार, देखा गिया ठीक है अगर एक इंसान गोरा है और एक इंसान काला है रंग के अधार पर कलर के अधार पर कलर के बेस पे यानि हम कह सकते हैं कि contrasting character उसे कहते हैं यानि कि वो गुणों के अधार पर क्या बूलता है गुणों के अधार पर choose करना ही क्या कहलाता है contrasting character कहलाता है contrasting character यानि कि गुणों के अधार पर चुनना कि अगर कोई है जो length के अनुसार देख रहा है कि कौन length में बढ़ा है प्लांट पे seven contrasting character देखा था साथ वो एक ही plant में मिल ला है लंबाई भी है मुटाई भी है रंगीन भी है तो seven कौन कौन से contrasting character थे अगले slide पे समझते हैं now let's go देखिया कहा गया हाँ वो seven contrasting character क्या पहला character क्या था seed save पहला contrasting character क्या था देखिया गिना आते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ seven contrasting character उन्हों देखा था तब पहला character क्या देखा कि कुछ पार्ट जो है round है कुछ पार्ट क्या दिख रहा है round है और कुछ है जो wrinkled है जुडिदार है ठीक है पहले मैं आपको यह समझाता हूँ dominant और यह क्या है dominant threat क्या है और recessive threat क्या है threats दो टाइप का एक है dominant dummy then threat दूसरा है recessive threat दूसरा कौन से threat है recessive threat दूसरा threat का क्या नाम है recessive threat ठीक है is that clear देखे रेसे threats क्या है threats के कहने का मतलब गुन है गुन दो टाइप के होता है एक तो होता है dominant threat और एक होता है recessive threat dominant threat उसे कहते हैं जो जादा मतलब बलबान हो जो जादा strong हो जो जादा क्या हो एक ऐसा गुन जो बहुत ही strong हो उस टाइप के थ्रेट को हम लोग dominant threat बोलते है और recessive threat उसे बोलते है जो ऐसा threat जो weak हो क्या हो वीक हो इस टाइप के threat को हम लोग recessive threat कहते है कहने का मतलब है दिखाते हैं हम आपको देखें अगर आप लोगों ने देखा होगा कि dominant threat जैसे मान लिया कि अगर कोई class है अगर आप कोई class में पढ़ रहे हैं ठीक है कोई class में पढ़ रहे हैं ठीक है यह class है class है इसमें ठीक है इसमें दो लड़के हैं क्या है दो लड़के एउ का नाम है गोलू आए का नाम है मोनू गोलू और मोनू मोनू ठीक है अब मान लिया कि गोलू है जो हमेशा पढ़ता है ठीक है इसमें बहुत ही leadership जैसा quality है यह पढ़ने में तेज है ठीक है वो हमेशा class में है जो बहुत ही अच्छे नंबर लाता है अजब कि मोनू है जो न तो पढ़ने में तेज है न तो बढ़िया से किसी से बा यहाँ पे क्या हो गया डॉमिनेंट हो गया गोलू यहाँ पे जादा तेज दिख रहा है गोलू यहाँ पे क्या दिख रहा है जादा तेज दिख रहा है तब गोलू लड़का जादा बहतर है कि मौनू जादा बहतर है को यह एक्जामपल समझ में आ गया होगा कि गोलू यहा batting वाला team है ठीक है तो batting वाले team में अगर मान लिया जैसे batting वाले team में 11 player होते है उसमें से एक player है जो बहुत ही best खिलता है छक्के चौके खुब मारता है अब बाकी 10 player है जो ज़्यादा मतलब बस ऐसे मतलब मारता तो है लनन तो लेता लेकिन ये कम मतलब weak threats रखता है इस देट clear? आगे बढ़ते हैं वह ही कह रहा है कि dominant threats क्या है? dominant threats और recessive threats dominant threats उसे करते हैं जो ज़्यादा प्रभावी थे ज़्यादा effective थे और recessive उसे कर रहे थे जो ज़्यादा effective नहीं थे sheet ship में कैसे दिखा गया पहला character पहला आ रहा है sheet का ship sheet का ship round भी हो सकता है wrinkled भी हो सकता है sheet का color देखे yellow भी हो सकता है green भी हो सकता है लेकिन round इसमें dominant है wrinkled के मताबिक yellow यहाँ पर dominant है green के मताबिक flower का color में देखे violet color और white color देखा गया ठीक है plant के भी comparison कर रहा है वाइलेट कलर भी देखा गया, वाइट कलर भी देखा गया, जिसमें वाइलेट है, जो डॉमिनेट कलर था, पॉड का शेप देखा गया, फूल एक दम, पूरी तरह से फूला हुआ है, अकुछ है जो कॉन्ट्रेस्टेड है, ऐसे है, अपने मतर छिम्मी वाला देखा होगा, ठीक है, पॉड का कलर देख लिए, पॉड का कलर ग्रीन था, तो पॉड का कलर अलो था, लेकिन ग्रीन है, जो डॉमिनेट था, यह रेसिसिव था, फ्लावर का पोजिशन देख लिए, फ्लावर का पोजिशन एगो है, एक्जाइल पे है, बीच में है, कहा है, प्लांट के height देख लीज़े, कुछ है जो tall हो गया, कुछ है जो dark हो गया, ठीक है, तो हम लोग ने कितने seven character, seven character contrasting देखा, seven contrasting character देखा, जो Mendeleaf ने चुना, dominant thread समझा, recissive thread समझा, seed का shape देखा उन्होंने, seed का color देखा, flower का color देखा, flower का color देखा, pod का shape देखा, हाइड देखा, तो कुछ stem का height बहुत ज़्यादा था, और कुछ stem का height बहुत काम था, मतब सूचिए, एक ही plant में इतना characters देख के, देखा, इसलिए उन्होंने piecem sativum जैसे plant का है, जो chain किया, is that clear? अब देखिए, यही बात ही यहाँ पर ही हुए, plant selected by the मेंडल, कौन सा plant रोन ने select किया था भाई, था, पीसम sativum, garden pea, मेंडल used a number of contrasting characters, मेंडल ने जो number of contrasting character use किया garden pea के लिए, ठेक है, for garden pea, character क्या-क्या थे भाई, the flower colorful था, flower of position, seed color, sheet का shape, pod का shape, pod का color, height of plants, है न, यह सब भी देखा, तो dominant character मैंने आपको समझाया dominant character उसे करते हैं जो ज़्यादा strong characters strong characters को हम लोग dominant characters कर रहे हैं ठीक है? तो dominant characters में purple, exile exile करने के मतलब flower जो है बीच में आ रहा था flower, क्या बोलता है? dominant yellow हो जा रहा था seed का color, seed का shape है जो round हो जा रहा था pod का shape है जो inflated बहुत फुला हुआ होता था फुल क्या होता था? फुल जो अभी बताए था हम आपको ठीक है? pod का color है जो green हो जाता है height बहुत tall होता है वही recissive thread में क्या हुआ? flower का color white, flower का position terminal सबसे उपर में, seed का color green seed का shape wrinkled, wrinkled यानि की जुड़ीदार ठीक है? constructed हुआ constructed होता है pod का shape देख लीजे, yellow था height of plant क्या था? draft था इस परकार से हम लोग उने इतने बातों को जानते हुए, इस नतीजे पर हम पहुंचते हैं इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि seven pairs of the contrasting characters in the garden pea उन्होंने garden pea में कितने character देखे थे? seven characters देखे थे कितने character देखे थे? seven character is that clear? can we move ahead? okay, now let's go अब देखे अब उन्होंने क्या देखा? Mendel ने experiment में क्या देखा? Mendel experiment कहता है कि Mendel conducted a series of experiment in which he crossed crossed pollinated plants to study one character at a time देखे हैं Mendel के character में क्या देखा? उन्होंने एक character character एक को character A से माना A का character A के character के बराबर है B का character B के character के बराबर है चीक है? ये character one contrasting character ये contrasting character दूँ तो बोला ना कि एक समय पर एक contrasting character से लेकर उन्होंने क्या करवाया? cross करवाया pollination करवाया क्या करवाया? poly pollination करवाया poly नेशन करवाया दोनों प्लांट में देखिए एबुला मेंडल कंड़क्टर अ सिरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट इन विच रॉस्ड द पॉलिनेटेड प्लांट्स तु स्टडी वन कैरेक्टर एट टायम यानि एक समय पर एक कैरेक्टर पढ़ने के उन्होंने क्या कोशिश किया चलिए ठीक है आगे बढ़ते हैं अब देखिए मोनो हाइब्रीड क्या है देखिए मोनो हाइब्रीड क्रॉस उसे काते हैं जब क्या बोलता है कॉन्ट्रेस्टिंग कैरेक्टर एक कॉन्ट्रेस्टिंग कैरेक्टर क्या बोला वन कॉन्ट्रेस्टिंग कैरेक्टर के साथ व वन कॉंट्रेस्टिंग के साथ जब एक बार क्या बोलता है क्रॉस करवाया जाता है ठीक है तो उस टाइप के क्रॉस को ही हम लोग मोनो हैब्रिड क्रॉस करते हैं अगर लंबा है तो लंबे के साथ करवाएंगे अगर ग्रीन फ्लावर है तो वाइलेट फ्लावर है तो वाइलेट फ्लावर के कलर पे ही है बेसिस पे हम करवाएंगे ठीक है पॉड का शेप है तो पॉड के शेप पे ही क्रॉस करवाएंगे यानि सिफ और सिफ वन पियर वन pair of contrasting character, एक pair of contrasting character से जो ये करवाया जाता है, cross, pollination, उस type के cross को हम लोग mono hybridization भोगता है, mono मतलब 1, hybrid मतलब cross करवाना, ठीक है, यानि कि mono का मतलब ही होता एक, यानि एक character का आपस में hybridization करवाया नहीं क्या कर लाता है, mono hybridization का लाता है, एक जामपल में हम लोग क्या क्या देख सकते हैं, tall और short, कैसे, देखते हैं, tall और short plant का है, जो hybridization कैसे करवाया नहीं, देखिए, एक plant उन्होंने लिया tall, एक plant उन्होंने लिया tall, और एक plant लिया उन्होंने daft, इससे पहले में आपको ये समझाना चाहता हूँ, कि allele क्या होता है, ये लिखाता है कि नहीं, रुकिए, पहने ही नहीं काम कर रहा है, अब चलगा है, इलील, क्या है, इसको एलील बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एलील, एलील उसे कहते हैं, एलील is a character, इलील ये क्या है, character है, एलील उसे करते हैं एलील एक टाइप का करक्टर है ठीक है किसी भी इनसान में किसी भी प्लांट में जो करक्टर शो हो रहा है ठीक है और जो भी करक्टर शो हो रहा है वो अपने जीन्स के कारण सो हो रहा होगा किसके कारण जीन्स जो आप पहनते जीन्स वो जीन्स नहीं है यह DNA वाला जीन्स है, ठीक है, गारेक्टर, जो भी कारेक्टर हमारे इंसान में सो होता है, वो जीन्स के कारण ही, जो गारेक्टर सो होता है, उसी को हम लोग ऐलील बोलते हैं, ठीक है, इस डैट क्लियर, जैसे हमारे मनुश्य में, मेल में XY होता है न, और फीमेल में XX होता है, तो देखिए, इसमें Y के कारण हम लोग मेल हो जा रहे हैं, और यहाँ पर देखिए, X के कारण यहाँ पर हम लोग female हो जा रहे थे हैं, ठीक है, इन सभी को ही हम लोग ऐलील बोलते हैं, ठीक है, जो अभी हम लोग sex determination में आगे पढ़े हैं, तो पढ़ना ने बस ऐसे समझा दिया, ठीक है, अभी हम लोग ऐलील पढ़ना है, ठीक है, तो ऐलील में उन्होंने क्या किया, ठीक है, मेंडलीफ ने जुलिया, सौरी मेंडलीफ ने ग्रेगर जोन मेंडल, ग्रेगर जोन मेंडल ने जो है, ग्रेगर जोन मेंडल ने, देखिया, पैरेंटल जेनरेशन क्या किया है, कि दोगर टॉल प्लांट को लिया, ठीक है, दोगर एक ड्राफ प्लांट को लिया, एक टॉल प्लांट को, एक ड्राफ प्लांट को, ठीक है अब दोनों में क्या किया गया क्रॉस करवाया गया क्रॉस करवाया गया आपस में क्रॉस करवाया गया क्रॉस करवा के क्या हुआ मेटिंग करवाया गया तो उससे क्या हुआ कि टॉल पैदा हुआ और इससे भी टॉल पैदा हुआ जैसे मैं आफको समझाना चाहता हूँ अगले पेज पे अच्छे से देखें मैं बस इतना ही समझाना चाह रहाँ कि उन्होंने दो टाइप का प्लाản लिया पहला प्लांट लिया ऩ니다 D प्युल टॉल प्लांट्स इसको आप्लोग बोल रहेैं प्युल प्लांट्स श़ोड प्लांट्स इस एट एइ लूट Tsch अब देखिए इन्होंने क्या किया कि टी टी में से दो गों एलिल आया कैप्टल टी कैप्टल टी का एलिल आइस में कौन को ने एलिल आया स्माल टी का एलिल और स्माल टी का एलिल अब इसमें क्रॉस कराए गया आपस में क्या कराया गया, क्रॉस जब आपस में क्रॉस कराया गया ठीक है, कैपिटल T जो है इसके साथ मिला, तो क्या बना दिया T, T, कैपिटल T, स्मॉल टी ठीक है, फिर देखे ये वला T इसके साथ मिला जईए हाँ देखिए हम लोग कहां समझ रहे थे कि capital T और small T को है जो आपस मिली लिया गया और इसके इसके बीच में जो cross करवाते हैं इसके इसके बीच में जब cross कराएगे तो देखिए कैसे होगा जब इन दोनों की बीच जब cross कराएगे तो इसके ऐलील क्या क्या दिखें capital T small T इसमें क्या दिखा capital T और small T दिखा अब ये वला character इस वाले character के साथ रहे cross किया तो क्या बना दिया capital T capital T sorry फिर ये वला character इस वाले character के साथ reaction माने cross करवाया गया तो क्या बना दिया capital T small t फिर यह वाला character इस वाले character के साथ reaction करवाया गया तो capital T small t लिखा बन गया यह वाला character इस वाले character के साथ जब cross किया तो capital T small t बन गया अब यहां पे देखिए अब आप यहां पे और देख रहे होंगे कि यहां पर क्या हो गया कि दोठों जो है प्योर हो गया और दोठों जो है कम्बाइन्ड हो गया कर अब यहाँ पर देखेंग प्योर कौन है यह वाला प्यूर टॉल है सुरूर टॉल हो गया अर ये क्या व गया प्यूर डार्फ हो pure यह क्या है गए यह pure tall plant है और यह क्या है pure dwarf plant है Coast एं pure plants लेकिन वह लोग क्या थे tall थे क्योंकि इसमें T है dominant है इस तरीके से हम लोगों ने देखा इसको मैं कर देना चाहता हूँ इस जेनरेशन को हम लोग जो फिर्स ये वला जो जेनरेशन था इस जेनरेशन को हम लोग एफ़वन जेनरेशन बोलते हैं कौन से जेनरेशन बोलते हैं इस जेनरेशन को हम लोग एफ़वन जेनरेशन बोलते हैं ठीक है, यह नहीं 1st generation, ठीक है, और वहीं इस generation को हम लोग बोलते हैं, 2nd generation, क्या बोलते हैं, F2 generation, is that clear, ठीक है, F1 generation, F2 generation, देखें, इसमें भी वही था, कि F1 generation में, F1 generation में phenotypic क्या था, all tt, all small t, all है जो capital t, small t हो रहा था, phenotypic में all tall हो गया था, F2 generation में क्या था, कि genotypic क्या था, 1 ratio 2 हो गया, अब phenotypic 3 ratio 1, अच्छे यह ratio कहां से आ गया, बताते देखें, पहले इसको समझ लेते हैं, capital t small t बनाया था, small t capital t आया, capital t small t को जब करवाया था, क्या आ गया, इसमें pure tall tall आया, ये भी tall हुआ, ये भी tall हुआ, लेकिन ये drawf हुआ, तब देखें, अगर आप इसका जो genotypic देखें, जीन से इसमें क्या था, जीन से जो है, जीन जो है, इसमें एक, एक है, जो सुध टॉल हुआ, genotypic देखें, जीनो टाइपिक, अगर रेश्यो कैसे निकलता है, जीनो टाइप अगर देखने के कोशिश करें, तो genotype हैं हमको 2-3 गों जीन मिला, कितने जीन्स मिलें, capital t, capital t देखने के लिए मिला, ये देखें, फिर क्या देखने के लिए मिला, capital t, small t देखने के लिए मिला, फिर क्या देखने के लिए मिला, capital t, small t, फिर क्या देखने के लिए मिला हम लोगको, small t, small t, ठीक है, तो अगर हम इसका ratio के, अगर हम बात करें, ratio का, तो यह ए गो दिखा और यह वला के गो दिख रहा था दो गो दिख रहा था तो यह दो गो आ गया और यह कितने character दिख रहे हैं थे सिर्फ एक ही आया तो हम कहा सकते हैं कि genotypic ratio इसका कितना था 2 ratio 1 Is that clear? Phenotypic ratio कैसे आया देखें Phenotype Phenotypic ratio कैसे है Phenotype अगर ratio देखने की कोशिश करें तो Phenotype Phenotype यानि कि देखें इसमें 3 तो क्या था Tall था Size में 3 तो कैसा दिख रहा है? Tall दिख रहा है Tall A dwarf Physically जो दिख रहा है Tall और Dwarf Tall plant कितने दिख रहा है? 3 दिख रहा है तो 3 हो गया Dwarf plant कितने दिख रहा है? एक हो गया तो एक हो गया यह होगे हमारा Phenotype ratio और यह होगे हमारा Genotype ratio Is that clear? क्या हम लोग आगे बढ़ है? ठीक है अब देखें यही बात यहां पर समझाया Phenotype ratio Genotype Sorry, यहां पर Phenotype होना चाहिए यह Genotype होना चाहिए गलती लिग दिए है ठीक है Is that clear? Genotype ratio पिछले slide में मैं है समझा दिया है अब देखें इस बात को समझने के कोशिश करिए जब क्या बोलता है Pure TT और Pure Small TT ठीक है जब बोथ dominant character हो या फिर बोथ recessive genes हो ठीक है जब उसमें Pure हो प्योर और condition हो तो उसको बोलते है homo-gigus क्या बोलते है homo-gigus जब दोनो एलिल एक दम सेम सेम हो जब दोनो एलिल सेम सेम हो तो उसको क्या बोलते है homo-gigus क्या बोलते है homo-homo मने एक समान और gyus ठीक है यानिकि Pure प्यूर एलिस जब आपस में एक साथ हो तो उस टाइप को हम लोग होमो जाइगस बोलते हैं अब बोलता है capital T small T आ गया क्या न आ गया capital T और small T तब ये तो प्यूर नहीं है प्यूर नहीं नहीं है ये hybrid है ये क्या है hybrid है यानि mixture है तो one dominant हो और one recessive gene हो one dominant gene है इसमें one क्या है recessive gene है तो इस type के है इस type को condition को हम लोग बोलते है heterogigus क्या बोलते है heterogigus ठीक है ये hybrid होते है is that clear phenotypic ratio genotypic ratio में समझा दिया ठीक है phenotypic उसे कहते हैं जो physical appearance में क्या हो physical appearance दिखा है उसको हम लोग phenotype कहते हैं जो मैं अभी पीछे समझाया जिनो type उसे कहते हैं जो genetic makeup हो जो genetically हो ठीक है physical phenotypic में tall shot दिखता है और genotypic में tt capital t small t और small tt दिखता है ठीक है यह समझा चुका हो मैं आपको अब देखे observation क्या है हम लोगों ने जब monohybridization कराया तो क्या-क्या हम लोग को observe किया कि all f1 progeny जो भी बच्चे थे all are tall सारे क्या बच्चे पैदा हो रहे थे tall tall हो रहे थे लंबे हो रहे थे no medium height plant को भी medium height plant करने था halfway of characteristics और उसका है जो halfway characteristics भी था ठीक है second क्या देखा all progeny one by fourth are short ठीक है उसमें से क्या देखा गया कि 4 में से एक है जो क्या हो रहे थे short हो रहे थे चार में से एक क्या हो रहे थे short हो रहे थे ने जैसे मैंने कहने का मतलब है आ गया देखें इसमें से एक दो तीन चार एक दो तीन चार इसमें देखें चार गो में से एक क्या हो रहा था short हो रहा था F2 generation में 1 by 4th क्या हो रहा था short हो रहा था यानि 4 में से ego monohybridization में small हो ही रहा था Is that clear फिर देखिया F2 generation में 1 by 4th आप वर्ड short F2 generation में 1 by 4th है short हो रहे थे phenotypic ratio क्या था 3 ratio 1 3 को tall हो जा रहा था ego darf हो जा रहा था phenotypic ratio genotypic ratio में क्या था 1 ratio to 120 1 to 1 त्रिक से आप याद रख सकते हैं 1 to 1 Is that clear conclusion क्या निकला capital T small t both are tall capital T हो या small t हो both are tall while capital small t t is a short plant इसमें हम लोगों नहीं क्या सिखा capital T capital T capital T small t ये सब दोनों type के allyl वाला क्या थे tall थे small t t वाले क्या थे short थे a single copy of t is enough to make up the plant tall एक अगर plant को अगर tall बनाना है तो capital T ही अगर खाली आ गया न ठीक है तो वो plant को क्या बना सकता है tall बना सकता है जबकि both copies have to be small t for the plant to be short अगर plant को अगर nata बनाना है dwarf बनाना है चोटा बनाना है तो उसको बोथ चाहिए बोथ copy चाहिए क्या चाहिए दोनों copy चाहिए small t small t का दोनों copy जब तक नहीं रहेगा वो dwarf नहीं बनेगा conclusion हम लोग उन्हें देखा characters and traits like capital T are called the dominant traits जो capital T था उसको हम लोग dominant traits का रहे थे क्यों का रहे थे because it expressed itself क्योंकि वो अपने आपको represent कर रहा था small t को है जो recisive traits का रहे थे क्योंकि it remains suppressed इसको है जो दबा दिया जाता था ठीक है is that clear अब हम लोग आगे आते हैं die hybrid cross die का मतलब होता है die hybrid cross में हम लोग समझेंगे die hybrid cross die hybrid cross मने ऐसा cross जिसमे हम लोग ऐसा cross जिसमें हम लोग दो दो character को चूज़ करेंगे कितने character को अभी तक तो monohybride character में हम लोग एक character चूज़ करने थे lamba वाला tall और short देख रहे थे अब इसमें जो दो character को हम लोग चूज़ करेंगे is that clear a cross ये गल्दी लिखा हुआ a cross made between two plants having two pairs of the contrasting character is called the dehydrated dehydrated cross ठीक है dehydrated ये dehydrated cross करते है is that clear ठीक है अब इसमें parent generation में कौन कौन सा लिया the round भी लिया round and seed का color कैसा था green color का seed को लिया ऐसे plant को लिया जिसका है जो मटर गोल हो रहे थे और उसका color क्या हो रहा था green था यानि कि पहला character contrasting character फिर second contrasting character round और green और फिर क्या था wrinkled मैंने जुरीदार और एक yellow ठीक है तो दो character के बीच में है जो आपस में क्या करवाया जा रहा है cross करवाया जा रहा है ठीक है इस cross करवाने से पहले हम लोग इस बात को समझने के कोशिश करेंगे देखे करेंगे कि अभी हम लोगोंने क्या क्या लिया इसी चलते हैं wrinkled ठीक है wrinkled फिर green लिया फिर क्या लिया yellow yellow लिया yellow था आपको board में ही दिख रहा है yellow ठीक है अब देखे round वाले green वाले wrinkled वाले yellow वाले इन सभी को इन्होंने माना क्या क्या मैं यह समझाना चाह रहा हूँ ठीक है देखे हैं देखे हम आपो समझाते हैं रुख जाएए तो असा round वाले के लिए yellow उन्होंने capital R माना क्या माना capital R green वाले के उन्होंने capital Y माना क्या माना capital Y wrinkled के लिए उन्होंने क्या माना small r ठीक है और yellow के लिए उन्होंने क्या माना small y yellow के लिए उन्होंने क्या माना small y ठीक है तियानि कि अगर round और green वाला character लेते हैं क्या लेते हैं round और green वाला character यानि कि capital R capital Y character में क्या show करेगा round और green शो करेगा क्या शो करेगा round और green शो करेगा और वही small rr small yy अगर देखते हैं तो यह क्या शो करेगा pod का size wrinkled है pod का size wrinkled है और yellow है color में ठीक है अब देखे अब इन दोनों को character करवाने लगा अब इन दोनों को cross करवाना है क्या करवाना यहीं यहाँ पर लिखा हुआ देखे यहाँ पर लिखा हुआ गिमिट्स ले लिया गिमिट्स में capital r small y राउंड और green wrinkled और yellow capital r smaller और smaller small y ठीक है अब देखे इन दोनों को क्या करवाया जा रहा है reaction करवाया जा रहा है क्या मने sorry cross करवाया जाएगा cross करवाया जाएगा तक क्या होगा cross करवाने से पहले इसको ध्यान से समझे ओके फ्रेंड्स हम लोग यहां पर थे क्या बोलता है capital r small r capital r capital y मिलके है जो क्या बना था इसमें से देखे कौन सा yellow जो जादा round वाले में से round आ गया और green वाले में से एक y आ गया ठीक है और small r wrinkled में से एक आ गया और yellow में से small y आ गया ठीक है अब इसमें से इन दोनों के जब cross कराया गया इन दोनों कराया गया एक हो capital r और एक हो small r capital r smaller प्रभावित हो गया affected हो गया capital y और small y यहाँ पर affected हो गया तो देखे यहाँ पर सबसे ज़्यादा मतलब यह कौन कर रहा है round और yellow बन रहा है क्या बन रहा है round और yellow ठीक है क्योंकि यहाँ पर round वाला ज़्यादा show कर रहा है is that clear मैं यही समझाना चाहा रहा था ठीक है is that clear यहाँ पर green कर लिजेगा कहा गया green कर लिजेगा क्योंकि देखे green का है जो एलील ज्यादा शोकर आए क्योंकि capital Y को हम लोगों ने green माना था round रर क्या बनेगा green ठीक है आगे बढ़ते हैं F1 generation में वो ही बोला था कि capital Y और capital R मिलके all है जो RY होगा small r और small y मिलके all RY जब दोनों का आपस में जब cross कराएगा था जैसे F2 generation में क्या हुआ F2 generation में इन दोनों को उठा कर रख दिया गया capital R small r capital Y small y capital R small r capital Y small y जब इन दोनों का आपस में cross कराएगा था हम लोग monohybrid के तरह नहीं कर सकते हैं इस तरह से हैं जो हम लोगों ने भी किया था ठीक है तो वैसे करेंगे तो काम गरबड हो जाएगा is that clear ठीक है तो इसको हम लोग है जो ऐसे कर सकते हैं देखिएगा ये समझाना हम चाहर है कि capital R small r capital Y small y capital R small r capital Y और small y इसमें से देखिए कौन कोन से ली लाएगा इसमें से एलिल पहले r वला capital R capital R मिलके बन जाएगा capital R capital Y फिर क्या होगा capital R small y के साथ आके मिल जाएगा capital R small y फिर देखिए इसमें small r जो है capital Y के साथ small r जो है capital Y के साथ आके मिल गया small r small y के साथ आके मिल गया यहाँ पे चार possibility बन सकते हैं इससे कितने possibility बन सकते हैं, चार्ग गेमिट बन सकते हैं, यहां पर भी ओई कांड होगा, capital R, और capital Y से आके मिलेगा, capital Y, capital R, small Y से, small R, capital Y से आके मिलेगा, small R, small Y से आके मिलेगा, अब देखिए, अब यही है जो आपस में cross करेगा, क्या करेगा, आपस में cross करेगा, यह वला है जो है इसके साथ पहले करेगा, फिर यह वला है जो इसके साथ करेगा, फिर यह वला है जो इसके साथ करेगा, फिर यह वला है जो इसके साथ करेगा, फिर यह इसके साथ, फिर यह जो है इसके साथ, फिर यह जो है इसके साथ फिर इही वला है इसके साथ फिर इही वला है जो इसके साथ यह चार बार है जो मतिपर mental होगा आपस में ठीक है इन्य सोल्ला पोस्बिलीटीıs बनेंगे F2 generation में, कितने generation में dihabidization के F2 generation में देखिए हम लोग उसको आच्छे से समझने की कोशिच करते हैं आपने तरीके से हम आपको समझाते हैं देखिए यह पेजी ले ले लेते हैं देखिए मैं बस इतना ही समझाना चाहरा हूँ एक, दो, तीन, चार, पांच कितना हो गया, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बार, तेरह, चौदा, पंदा, सोला सोला हो गया, अब देखिए इसकी तुझे रोत नहीं है, इसको आटालते है अब देखिए मैं इतना समझाना चाह रहा हूँ कि इसमें जो है, कौन-कौन से आएगा पहले अभी मैंने क्या दिखा रहा था इसको मैं हटाई यह देता हूँ देखिए, यहाँ पर पहले कैप्टल आए, कैप्टल वाई कैप्टल वाई और कैप्टल वाई आया, फिर देखिए कैप्टल वाई, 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 कैप्टल वा यहां पर क्या क्या आएगा Capital Y Pen जो नहीं चलता है न देखिए Capital R Capital Y Capital R Small Y Small R Capital Y Small R capital Y, ठीक है, अब इसमें आपस में cross करेगा, अब ये वला है जो इसके साथ cross करेगा, तो cross करते हैं क्या हो जाएगा, capital R ये क्या हो रहा है हम यहाँ पर ये reaction करेगा capital R, capital R देखें, लिखाने रहा है इसे में दिखा रहते हैं, देखें देखें अब यहाँ पर क्या है capital R, capital R, और इसके साथ reaction क्या है, देखें, RR यहाँ पर show कर गया, capital R, capital R, І, वाइ,- यहाँ पर capital Y हो गया, फिर यहीं पर हairs capital R, capital R, और यहाँ पर हुआ, capital Y और small y यहाँ पर represent हो गया, फिर यह जो है आपस में क्या और across हो रहा है, यह नीचे को representation कर रहा है, इस तरीके से ये, इस तरीके क्या होते जा रहा है, multiple होते जा रहा है, और इस तरह से ये represent करते जा रहा है, is that clear, ठीक है, तो phenotypic ratio इसका क्या जाता है, 9 जो है round और yellow आता है, 3 जो है round और green आता है, थ्री जो है, wrinkled और yellow आते हैं, 1 जो है wrinkled और green आते हैं, तो हम इसका कह सकते हैं कि इसका जो phenotypic ratio है, किसका, इसका जो phenotypic ratio, phenotype जो है इसका, 3931 क्या हो सकते हैं 3931 है यह 3931 31 में अगर 3 का multiple करी है या यह यह आगा यह यानि 3931 इसका क्या हो गया phanotopic ratio हो गया इसको genotopic ratio क्या होगा देखें इसका जिनो typic अगर ratio बात करें तो genotopic ratio यह बला होगा अब इसको लिख कि दिखा आता हूं 1221 1221 42 1221 यह आपको याद रखना है ठीक है ट्रिक है 1221 इसको दोनों को एक साथ याद रखी है 1221 फिर 42 को एक साथ फिर 1221 ठीक है जिनोटाइपिक रेशियो आपको याद हो जाएगा Is that clear? आगे बढ़ता है Observation क्या कहता है कि when capital R and small capital R and capital Y was crossed with small r and capital Y in F1 generation all were capital R, small R, capital Y, small y round and yellow round and yellow था क्या था रांद था? Self-pollination of the F1 plants gave parental phenotype plus two mixtures recombinants round wrinkled green yellow and seed plants seeds plants appeared in the ratio 9 ratio 33 अभी मैं बता रहा था कि round, wrinkled, green और yellow, क्या रहा था? 33 अरहा था, is that clear? conclusion क्या रहा? round and yellow जो seed था round और yellow seed जो था dominant characters था, क्या था? dominant, यानि strong characters था occurrence of new phenotypic combination show that show that genes for round and yellow seeds are inherited inherited independently independently क्या हो रहे थे? inherited हो रहे थे, यानि जा रहे थे round और yellow क्या हो रहे थे? जा रहे थे देख रहे हैं तो dominant character थे ये लोग round और yellow character क्या था? dominant character था, जो एक character जो एक generation से दूसरे generation में क्या हो रहा था? transfer हो रहा था वो, is that clear? अब देखिए, अब आजाते हैं हम लोग sex determination पर sex determination क्या है? phenomena of the decisions or the determination of the sex of offspring, offspring मने संतान offspring मने क्या होता है? संतान मने संतान लड़का होगा की लड़की होगा यह हम लोग पता कैसे करेंगे? sex determination से ही पता चलता है ठीक है? देखे कैसे factors are responsible for the sex determination कौन-कौन सा factor जो है responsible होता है sex determination के लिए? पहला तो है environment, फिर दूसरा है genetics environment कैसा है? in some in some animals the temperature at which the fertilized eggs are kept decides the gender internal, कभी-कभी क्या होता है? environment में उसका जो fertilized egg जो होता है, egg ठीक है? female का जो egg होता है, fertilized वो कभी-कभी decision लेता है ठीक है? in some animals the temperature, temperature affect करता है fertilization में, ठीक है? example में turtle में ऐसा ही होता है कि उसका fertilization जो होता है temperature के नुसर होता है, ठीक है? कि कहाँ पे जैसा temperature लेगा उस अनुसरा से fertilized हो रहा है कि नहीं हो रहा है? ठीक है? genetics में क्या होता है? in some animals like human genders individuals is determined by a pairs of chromosomes called the sex chromosomes humans में ऐसा नहीं होता है humans में जो है chromosomes पे depend करता है ठीक है? कि वो male होगा कि female होगा जैसे female का chromosome क्या है? female के लिए है जो XX है? ठीक है? और male के लिए जो XY है is that clear? अब देखें अब यहाँ पे अगर हम sex determination की बात करें तो यह हमारा father है यह father है एक और यह mother है अब father से कौन कौन से chromosome है XY chromosome है ठीक है और यह sperm के मादियम से दो gamit में बदल गया X और Y ठीक है और mother के ovum से X और X आया ठीक है अब यह X जो है इसके साथ मिला तो क्या बन दिया? X, XX मिलके female child बना देखें नीचे देखने कुशिक करें X और X मिलके क्या बना? XX मिला female फिर X जो है फिर यह वाला X जो है इसके साथ मिलके क्या बना? फिर female बना यानि कि 50% क्या होता? female बनने की chances है अब देखो अब यहाँ पे अगर Y वाला chromosome X के साथ अगर react करेगा तो क्या बनेगा? male बनेगा और यह वाला Y वाला chromosome अगर X के साथ यह करेगा तब फिर भी Y बनेगा यानि 50% male 50% male और 50% female बनने के chances है तो वही बल रहा है कि XY जो है male वाला और XX जो है female वाला यह क्या था? male और यह क्या है? female ठीक है? तो male वाला XX में से X और Y आगया अब यह वाला X जो है यह वाला X के साथ इसमें तो दो दो होते न यह वाला X के साथ मिलेगा तब female बनेगा अब यह वाला X जो है इसके साथ बनेगा तब भी क्या बनेगा? female ही बनेगा क्या बनेगा? और ये वला बाई जो है इसके साथ बनेगा तो male बनेगा और ये वला बाई है जो इसके साथ बनेगा तभी xy बनेगा यानि कि male इस देट क्लियर ठीक है यही बाती यहां पर लिखी हुए है पैरेंट्स में क्या है फादर में xy होता है मैंदर में ये लिखा हुआ जो मैंने आपको समझा दिया ठीक है इस शूज़ देट इस शूज़ देट हाफ चिल्रेंट विल बी विल बॉइस एंद हाफ विल बी गल्स यानि कह सकते हैं 50% boys और 50% 50% male और 50% female हो सकता है all children will the in inheritance and x chromosomes ठीक है from the their mothers regardless whether they are boys or girls हम लोग क्या बूलता है x chromosomes तो सब में होता है लेकिन x और y है जो determine करता है ये वाला y जो chromosome है determine करता है कि वो male होगा की male होगा की female होगा is that clear male होगा की female होगा does the sex children will be determined by what they inherited from their father not from the mother यानि कि जो बच्चे पैदा होते हैं ठीक है वो female effect नहीं करती है male का affection है क्योंकि male है na male में y chromosome है वह ये effect कर रहा है कि बच्चा लड़का होगा की लड़की होगा is that clear इस प्रकार से हम लोगों ने यहाँ पर ये chapter खतम कर दिया अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो like subscribe and comment जरूर करें थैंक्यू जैहिन जै भारत झाल हुआ हुआ है